अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए Photoshop beginner series की क्लास नंबर 14। और आज का टॉपिक क्या है? Pen tool. Now pen tool आप ऑलरेडी देख चुके हैं मेरे इलस्ट्रेटर की training में। अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ ऊपर लिंक दे रहा हूँ इलस्ट्रेटर का Pen tool, अगर आप देख लें तो Photoshop में आपको बहुत हद तक Pen tool यूज करने में आसानी रहेगी। नाउ, uh, कुछ चीजें डेफिनेटली डिफरेंट हैं, वो मैं डेफिनेटली यहाँ पर अभी बताने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ जैसे आप Pen tool लेते हैं, ऊपर प्रॉपर्टी बार में आपको यहाँ एक ड्रॉप डाउन मिलता है जिसमें शेप होता है और Path होती है, ठीक है। सो, अब इन दोनों में एक चीज तो कॉमन ये है कि ये दोनों वेक्टर ही हैं। ऑफ कोर्स Pen tool से हम जो भी चीज बनाएंगे वो वेक्टर होगी, लेकिन अगर आप कोई ऑब्जेक्ट बनाना चाह रहे हैं तो आप शेप लेंगे, और अगर आप सिर्फ Path बनाना चाह रहे हैं तो फिर आप सिर्फ Path लेंगे। ना सवाल ये पैदा होता है कि हम शेप क्यों ले रहे हैं और Path क्यों ले रहे हैं। शेप जैसे मैंने बताया कि कोई ऑब्जेक्ट बनाना है, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया, यहाँ, यहाँ, यहाँ और दैट्स इट। ये मैंने बंद किया तो ये एक शेप बनकर आ गया मेरे सामने। एंड चूंकि ये वेक्टर शेप है, वेक्टर शेप का पर्पस ये होता है कि वो अगर हम रिसाइज करें तो खराब नहीं होगा। सो, अगर आप इसको कंट्रोल टी करके ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, छोटा कर रहे हैं या बड़ा कर रहे हैं, ये कभी भी खराब नहीं होगा, ये बिल्कुल शार्प रहेगा। नंबर वन। नंबर टू के Pen tool को यूज कैसे करना है वो मैं आप लोगों को पहले थोड़ा सा ब्रीफली बताना चाहूंगा। आ, उन लोगों के लिए स्पेशली जो आ, मेरी इलस्ट्रेटर की training नहीं देखना चाह रहे हैं, डायरेक्टली Photoshop में Pen tool पर आ, कमांड हासिल करना चाह रहे हैं, तो मैं आप लोगों को छोटा सा बता दूं कि Pen tool आ, बहुत सिंपल सा टूल है जिसमें अगर हम खाली क्लिक करते जाएं तो ये एंकर पॉइंट्स ऐड हो रहे होते हैं। एंकर पॉइंट्स वेक्टर ड्राइंग में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। वेक्टर और रास्टर में छोटा सा डिफरेंस मैं बता दूं कि जो पिक्सल्स पे बेस कर रहे होते हैं वो रास्टर इमेजेस होते हैं, जो Path पे यानी मैथमेटिकल या ज्योमेट्रिकल कैलकुलेशंस पर चीजें चल रही होती हैं ऑब्जेक्ट्स, वो वेक्टर होते हैं। और इनकी खास बात ये होती है कि इनको हम जितना बड़ा कर लें या छोटा कर लें ये खराब नहीं होते या पिक्सेलेट नहीं होते, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर एक एंकर पॉइंट क्लिक किया, मैंने जैसे ही यहाँ क्लिक करूंगा ये एक Path बना के दे देगा। सो, uh, मैंने इलस्ट्रेटर में भी ये चीज़ पढ़ाई थी कि ये बेसिकली एक लाइन सेगमेंट है, right, and we call it path.
आ, ये जो पॉइंट्स हैं ये कहलाते हैं एंकर पॉइंट्स और जैसे जैसे हम क्लिक करते जाते हैं ये एक लाइन बनाता जाता है एंड फाइनली आप लास्ट में जिस एंकर पॉइंट से स्टार्ट किया था उसी एंकर पॉइंट पे जाकर इसको ख़त्म करते हैं और ये पूरा कंप्लीटली एक शेप बन जाता है। ठीक है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। नाउ दूसरी चीज, अगर मैं एक कर्व लाइन बनाना चाहूँ तो बहुत सिंपल सा काम है। अगर मैंने यहाँ क्लिक किया और यहाँ जाके क्लिक किया और ड्रैग किया, यानी माउस का बटन क्लिक करके रखें और माउस को चलाएं, सही है, दैट इज कॉल्ड ड्रैग। जैसे ही मैं ड्रैग करता हूं तो ये कुछ कर्व हैंडल्स आपके पास आ जाते हैं। नाउ इन कर्व हैंडल्स का पर्पस क्या है कि ये आपके इमेज को कर्व करने में काम आ रहे होते हैं। सो याद रखिएगा जब भी आप ड्रैग करते हो, लाइक मैंने यहाँ क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया, ये मैंने जैसे ही ड्रैग किया तो ये दो हैंडल्स आ गए। ये वाला हैंडल इस लाइन को कर्व कर रहा है, ये वाला हैंडल आने वाली लाइन को कर्व करेगा। सो विदाउट एनी ड्रैगिंग अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये एक ऑटोमेटिकली गोल सी लाइन आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, आ, मैं फिर कहूँगा कि आप लोगों को अगर Pen Tool समझना है कि किस तरह से वर्क करता है, मेरी इलस्ट्रेटर की जो क्लास है वो ज़रूर देखिएगा, आपको Pen Tool चलाने में बहुत हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, हाँ, अब बात कर लेते हैं कि Pen Tool Photoshop और इलस्ट्रेटर में कितना डिफरेंस है। बहुत सिंपल सा, बहुत छोटा सा डिफरेंस है। अगर आप क्लिक करके ड्रैग करते हो, ये जो कर्व हैंडल आ रहा है, इलस्ट्रेटर में ये होता था कि हम सिंपली इस पॉइंट पे आके क्लिक करते थे तो ये हैंडल बंद हो जाता था, राइट। यहाँ पर आपको ऑल्ट के साथ क्लिक करना होगा तब ये हैंडल बंद होगा एंड देन फिर आप इसको इस तरह का शार्प कॉर्नर दे सकते हैं। ठीक है, एंड सिमिलरली अब जैसे मुझे यहाँ पर, अगर मैं सिंपली यहाँ पर आता हूँ, देखें कर्व सी लाइन आएगी। जब अगर मुझे कॉर्नर चाहिए तो मैं ऑल्ट के साथ यहाँ क्लिक करूंगा और फिर यहाँ आके क्लिक करूंगा तो ये आपका एक शार्क फिन बन गया। <laughs> सो यस, बड़ा सिंपल सा है, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, राइट। ओके, सो इन shapes के साथ आ, कुछ छोटी सी छोटी सी चीज़ें ऊपर जो प्रॉपर्टीज में आ रही है वो ज़रा जल्दी से देख लें। मैं बहुत ही फजूल सा एक शेप बना रहा हूँ एंड uh, यहाँ आ जाएं तो आपके पास ये कलर्स इसके दिए हुए हैं, फिल वगैरह। आपको कोई और कलर चाहिए वो भी आप ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप यहीं से फिल कलर लें। आप सिंपली ये कर सकते हैं कि इस शेप लेयर पर डबल क्लिक करें तो आपसे ये कलर खुद पूछ लेगा, आप कलर चूज कर सकते हैं एंड दैट्स इट। नाउ अगर मुझे इसमें स्ट्रोक चाहिए, राइट, स्ट्रोक यहाँ पर दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करें, कोई भी कलर आप पहले पिक कर लो एंड देन आप इसमें चेंजेस, अगर मजीद कलर्स चाहिए तो आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो, ये आपका कलर पिकर आ जाएगा, आप जो भी कलर चाहें वो इसमें ले सकते हैं। कितनी थिक स्ट्रोक चाहिए आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ठीक है, सो ये आपकी प्रॉपर्टीज स्ट्रोक की आ रही है। नाउ स्ट्रोक किस तरह का चाहिए वो भी आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं कि जी आपको डैश चाहिए, डॉटेड चाहिए एंड मोर ऑप्शंस पे जाएं तो आपको और बहुत सारी डिटेल्स आ जाएंगी कि कितना डैश कितना गैप आपको चाहिए।
राउंड कॉर्नर्स इसके अगर आप गौर से देखें, मैं इसको जूम करके दिखा दूं आपको, तो इस वक्त ये राउंड डॉट्स आ रहे हैं। वो इसलिए आ रहे हैं कि अगर आप इसमें देखें तो यहाँ पर ये राउंड लगा हुआ है। अगर मैं बट कैप लगा दूं तो ये बहुत स्ट्रेट आने लगेंगे एंड स्क्वायर लगा दूं तो ये कुछ आने लगेंगे। ना बट कैप ये था कि ये थोड़ा सा एक दूसरे के साथ मिल रहा है, पर जैसा आपको सही लगे वैसा आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सो, मैं इसको इस वक्त सिंपली प्लेन लाइन करना चाह रहा हूं और प्लस हमारा स्ट्रोक कम करना चाह रहा हूं। ना अगर आप स्ट्रोक हटाना चाह रहे हैं तो सिंपली यहां पर क्लिक करेंगे और यहां से ये नन कर देंगे, राइट। सो, uh, ये सिंपल सा जो डैश uh, या स्लैश बना हुआ आ रहा है रेड कलर का, that means कि यहाँ पर अब स्ट्रोक नहीं है। अच्छा, हैविंग सेड that, ये जो हम shapes हैं, हम अपने shapes यहाँ से अगर आके देखें तो आपके पास एक शेप टूल्स भी दिए हुए हैं एंड ये यहाँ पर बहुत बेसिक से shapes दिए हुए हैं, रेक्टेंगल टूल एंड इसी के साथ राउंडेड रेक्टेंगल टूल है, ठीक है जी। सो ये बेसिकली shapes जो हैं, मैं चाहूंगा कि मैं इसके लिए एक पार्ट टू यानी आने वाली एक और क्लास रखूंगा, ताकि जिसमें आपको मैं इन shapes के बारे में भी थोड़ा बहुत बता सकूं, क्योंकि shapes में भी कुछ डिटेल्स हैं, बहुत काम की हैं। आ, हम अपने कस्टम shapes किस तरह से बना सकते हैं, अपनी लाइब्रेरी में किस तरह से ऐड कर सकते हैं, सब होगा, बहुत डिटेल में होगा अगली क्लास में, राइट। एंड uh, अभी के लिए मैं सिंपली ये कर रहा हूँ कि आज का जो हमारा टॉपिक है that is only pen tool. और Pen tool से सिर्फ हम shapes नहीं बनाते, जबकि हम Pen tool से बहुत कुछ और भी कर सकते हैं। बट उससे पहले कुछ चीजें और Pen tool के अंदर, यहाँ पर आपके पास एक free form form free form tool है और इसका पर्पस ये कि आप सिंपली जिस तरह से पेंसिल से ड्रॉ करते हैं उसी तरह से आप यहाँ पर आके शेप ड्रॉ कर सकते हैं and that is quite easy, बहुत आसान है, ठीक है। नाउ इसी के अंदर आपके पास add anchor point, delete anchor point and convert anchor point tool है। Now convert anchor point tool का जो पर्पस है वो कुछ इस तरह से है कि अगर मैंने अपना कोई शेप बनाया लाइक दिस, ठीक है, इसमें तीन कॉर्नर्स हैं। अगर मैं कन्वर्ट एंकर पॉइंट टूल लेता हूं और क्लिक करके ड्रैग करता हूं तो ये कर्व कर देगा, ठीक है जी। और अगर आप चाह रहे हैं कि जी कर्व है और हमें कर्व हटाना है तो बड़ा सिंपल सा काम है, सिंपली यही कन्वर्ट एंकर पॉइंट टूल लें, आपके जो कर्व वाले पॉइंट्स हैं उन पे जाके खाली क्लिक कर दें, ये आपके कर्व हटा देगा, राइट। नाउ एक छोटा सा शॉर्टकट मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। Number one, add anchor point, delete anchor point and convert anchor point के लिए अगर आप कोई भी ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, राइट, और बनाते बनाते आपको ख्याल आया कि जी ये पॉइंट गलत जगह लग गया है तो बड़ा मसला नहीं है, आप सिंपली स्पेस बार प्रेस करें और आप अपना पॉइंट उसी वक्त मूव कर सकते हैं। ना ये चीज़ आपके इलस्ट्रेटर में भी मौजूद है, सही है। सो यहाँ पर जैसे मैंने आके ड्रॉप किया, अब मेरा मैंने माउस का बटन रिलीज किया, ठीक है। एक बात। दूसरी बात कि अगर आप चाह रहे हैं कि जी यहाँ पर मुझे एक पॉइंट चाहिए जिसको मैं मूव कर सकूं, सही है, आ, आप सिंपली अपना Pen tool से ही किसी एग्जिस्टिंग Path पर जब आएंगे तो आपको एक प्लस साइन दिख रहा होगा। प्लस साइन जब दिख रहा हो उस दौरान आपने क्लिक करना है तो आपका पॉइंट ऐड हो जाएगा। अगर आप कंट्रोल प्रेस करते हो तो आपके पास डायरेक्ट सिलेक्शन आ जाता है। ना अब ये डायरेक्ट सिलेक्शन क्या बला है, यहाँ Pen tool के नीचे अगर आप यहाँ पर आके देखें टाइप टूल है, टाइप टूल के बाद अच्छा ये तरतीब कुछ आउट इसलिए हुई है कि मैं यूजली अगर इसको यूं रखूं तो आपको समझ में आएगा कि Pen tool के नीचे ही आपके पास ये दो एरोज दिए हुए हैं, Path सिलेक्शन और एक डायरेक्ट सिलेक्शन। Path सिलेक्शन का काम क्या है, पूरी पूरी Path इकट्ठे सेलेक्ट करता है। डायरेक्ट सिलेक्शन का काम ये है कि इंडिविजुअली पॉइंट्स को सेलेक्ट करके मूव करता है। मैं फिर आपसे कहूंगा कि अगर डायरेक्ट सिलेक्शन आप लोगों को समझना है तो फिर यहाँ पर मैं आपको एक लिंक दे रहा हूँ, मेरी इलस्ट्रेटर की डायरेक्ट सिलेक्शन वाली क्लास देख लें, आपको बहुत आसानी से डायरेक्ट सिलेक्शन समझ में आ जाएगा, राइट नाउ अगर आपने नहीं देखी तो, वरना मोस्टली लोगों ने देखी है, सबको पता है कि ये डायरेक्ट सिलेक्शन का काम क्या है, राइट। ऑलराइट, अब एक छोटा सा शॉर्टकट और मैं बताना चाहूंगा। देखिए मैं सिंपली ये बताना चाह रहा था कि अगर हम सिर्फ Pen tool पर ही रहें, राइट, और मैं कोई पॉइंट यानी कि कोई भी टूल चेंज नहीं करना चाह रहा हूं, थोड़ा सा फास्ट काम करते हैं, right right. So first thing कि अगर मुझे पॉइंट ऐड करना है, मैं सिंपली किसी भी एग्जिस्टिंग Path पर आ रहा हूं तो देखिए मेरा pen tool plus sign show कर रहा है। अगर मैं किसी एग्जिस्टिंग पॉइंट पर आ रहा हूं तो मेरा Pen tool माइनस शो कर रहा है। दैट मींस कि अगर मैं अब क्लिक करूंगा तो पॉइंट गायब हो जाएगा, राइट। सिमिलरली अगर मैंने यहाँ ऐड किया, बाय डिफॉल्ट इलस्ट्रेटर आपको कर्व्ड पॉइंट दे रहा होता है। अब देखिए मैं अगर कंट्रोल प्रेस करता हूं तो मेरे पास डायरेक्ट सिलेक्शन आ जाता है और मैं इसको सिंपली इसको ऊपर लेके जा रहा हूं। ये कर्व्ड है, मुझे क्या चाहिए था, पॉइंटेड चाहिए था। अगर मैं ऑल्ट दबा दूं तो ये पॉइंट हटा देगा, लेकिन मुझे ऑल्ट दबा के पॉइंट हटाना नहीं है, मुझे इसको पॉइंटेड रखना है, लेकिन ये लाइंस भी कर्व चाहिए। तो आप एक और काम ये कर सकते हो कि ऑल्ट दबा के रखें और इस हैंडल को देखें, अगर मैं खाली कंट्रोल से इस हैंडल को मूव करता हूं तो ये दोनों पॉइंट्स मूव हो रहे होते हैं, राइट। अगर मैं ऑल्ट दबा के इसको मूव करूंगा तो ये कर्व ब्रेक हो जाएगा, और कर्व ब्रेक हो जाने के बाद ये होगा कि आप इजीली इसको इस तरह से चेंज कर सकते हैं। अब आपका किसी भी तरह का शेप हो, आप बहुत आसानी के साथ सिर्फ एक Pen tool लेके रखें और आप ये छोटे छोटे शॉर्टकट्स के साथ आप अपने टूल्स खुद ब खुद चेंज करते रहेंगे। सो, अगर मैंने कंट्रोल प्रेस किया मेरे पास डायरेक्ट सिलेक्शन आया हुआ है, अगर मैंने ऑल्ट प्रेस किया तो मेरे पास ये कन्वर्ट एंकर पॉइंट टूल आ जाता है, जिससे मैं अपने कर्व को ब्रेक कर सकता हूँ, राइट। तो आई होप आप लोगों को ये यहाँ तक समझ में आ गया होगा। सो, जो नेक्स्ट चीज थी आपके पास, मैंने जैसे यहाँ ऊपर बताया था कि shapes आपके शेप बना रहे होते हैं, Path आपकी सिर्फ Path बना के देगा। नाउ अब ये सोचने की बात है कि Path का एक्चुअली पर्पस क्या है। Path कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक सिलेक्शन है और कुछ भी नहीं है। इसमें इतना घबराने की जरूरत नहीं कि Path क्यों आ गई, Path सिलेक्शन है, राइट। और सिलेक्शन एज इट इज नहीं है, Path को सिलेक्शन में कन्वर्ट किया जा सकता है। और कैसे? सिंपली आपने जब Path बना ली तो दो तरीके हैं, एक राइट क्लिक करें एंड आपके पास यहाँ पर ही ऑप्शन आ रहा होगा मेक सिलेक्शन। जैसे आप मेक सिलेक्शन करेंगे, ये आपसे एक डायलॉग बॉक्स में पूछेगा कि जी फेदर रेडियस देना है या नहीं देना है, एंटी एलियस देनी है कि नहीं देनी। जस्ट इस वक्त मैं फेदर जीरो दे रहा हूँ एंड आई होप आप लोगों को फेदर भी पता है कि क्या चीज़ है। uh, मेरी Photoshop की पहली वाली क्लास में मैंने फेदर को बहुत डिटेल में discuss किया था जब सिलेक्शन समझा रहा था, राइट। नाउ इसको मैं ओके कर रहा हूं तो ये देखें आपकी सिलेक्शन बन गई। इसका फायदा ये है कि आपको जब बहुत प्रिसाइज किस्म की सिलेक्शंस करनी हो, सही है, मैंने यहाँ पर एक इमेज ओपन किया हुआ है। फॉर एग्जांपल मुझे इस जार को यहाँ से सेलेक्ट करके निकालना है। uh, देखें कई मरतबा तो हमारे पास बहुत सारे सिलेक्शंस के ऑप्शंस होते हैं, लेकिन Pen tool आपको बहुत ज़्यादा कंट्रोल दे रहा होता है, ठीक है। uh, मैं इस चीज़ की सिलेक्शन को बहुत ज़्यादा प्रिसाइसली अगर करना चाह रहा हूँ तब भी मैं एक काम ये करूँगा, मैं आपको सजेस्ट भी ये करूँगा कि आप नंबर वन Pen tool लें, इसको देखें कि ये Path पर रखा हुआ है या शेप पर। अगर शेप पर है तो प्लीज़ इसको Path पर ले आइएगा, नंबर वन। नंबर टू, मैं जैसे यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, मैं अभी मजीद आगे इसमें कर्व ऐड नहीं कर रहा हूं, मैं सिंपली आपको छोटी सी टिप दे रहा हूं कि आप इसकी जितने भी बाहर की तरफ निकले हुए पॉइंट्स हैं वहां पर आप खाली क्लिक करते जाएं, कोई मसला नहीं है, बाद में हम इन सबको कर्व कर लेंगे बाहर या अंदर की तरफ, ठीक है। और आप इसको बहुत आसानी के साथ देखें, स्ट्रेट लाइंस के साथ मैं लेके चल रहा हूं और बाद में हम इनके कर्व्स को एडजस्ट कर लेंगे। सो, यहां से मैं थोड़ी सी अपनी वीडियो को फास्ट मूव करूंगा ताकि आप लोग ज्यादा बोर ना हो। ऑलराइट, सो यहां तक करने के बाद अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए मैं अभी तक Pen tool पर ही हूँ और मैं सिंपली ये कर रहा हूँ कि ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और अपना एंकर पॉइंट जैसे ही आया, I mean convert anchor point tool आया, मैंने इससे इसको ड्रैग किया, ये देखिए मेरा कर्व यहाँ से बन गया। मैं इस वाले को भी कर्व कर रहा हूँ, सी दिस, और इनको थोड़ा थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं आप यूँ। मैंने सिंपली कंट्रोल प्रेस किया हुआ है ताकि मेरे पास डायरेक्ट सिलेक्शन आ जाए, राइट राइट नाउ इस जगह पे भी मैं ऑल्ट के साथ ड्रैग कर रहा हूँ, ये भी कर्व हो गया। ऊपर आ जाएं, इसको भी ऑल्ट के साथ ड्रैग करें एंड ये भी कर्व हो गया, ये भी कर्व कर देते हैं एंड इसको भी कर्व कर देते हैं एंड सो ऑन। सो अब मैं अगेन यहाँ से अपनी वीडियो को फास्ट मूव कर रहा हूँ ताकि आप फिर से बोर ना हो। ऑलराइट, सो ये मैंने पूरी की पूरी सिलेक्शन बना ली। I know थोड़े थोड़े से फ्लॉज हैं जिसको हम बाद में एडजस्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है। आ, एक बात याद रखिएगा कि ये जो आपने Path बनाई है, ऑफ कोर्स इसमें ठीक ठाक मेहनत हुई है। अब जाहिर है मैं ये नहीं चाहूँगा कि मेरी ये Path इतनी जो मेहनत की है ये ज़ाया हो। आप सिंपली काम ये कर सकते हैं कि यहाँ लेयर्स के पैनल के बराबर में चैनल्स हैं, चैनल्स के बराबर में हमारे पास Path है। पाथ्स में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको ये Path नजर आ रही है, लिखा हुआ है वर्क Path. अब एक बात याद रखिएगा, इस वर्क Path के नीचे वाला ये जितना ग्रे एरिया है, अगर आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपकी Path यहाँ से गायब हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर है। अगर आपने ये गायब कर दी और फिर आपने कोई दूसरी Path बनाई तो याद रखिएगा कि पिछली वाली वर्क Path को रिप्लेस कर देगी ये Path. दैट मीन्स कि आपकी ये Path का नाम जब तक वर्क Path है, मैंने अंडू किया है, uh, जब तक वर्क Path है ये टेम्परेरी है। एहतियातन इस पर डबल क्लिक करें एंड ओके कर दें। इसका नाम आ गया Path वन, या तो आप इसका नाम कुछ और दे दें, से जार Path, कुछ भी आप कर दें इसका नाम। uh, जब तक इसका नाम डिफरेंट है ये टेम्परेरी नहीं है। सो अगर आपकी Path डीसेलेक्ट हो गई और आपने अब कुछ बनाया तो वो देखें नई वाली जो चीज आ रही है वो वर्क Path के नाम से आ रही है। या अगर आप चाह रहे हैं कि जी अब जो मैं नेक्स्ट सिलेक्शन बना रहा हूँ वो भी यहाँ पर रहे, तो सिंपली आप पहले यहाँ से न्यू कर दें, ये Path वन आ गया। अब आप बनाना शुरू कर लें। सो लेट से मैं इस लेमन को जल्दी से फजूल सी एक सिलेक्शन कर रहा हूँ, रफ सी एक सिलेक्शन। मैं हर चीज फजूल में क्यों बोल रहा हूँ तो पता नहीं। एंड इसको मैं थोड़ा सा यहाँ लेके जा रहा हूँ, ठीक है जी।
सो दैट्स इट, ये मेरी लेमन की सिलेक्शन भी बन गई। अब देखें यहाँ पर आप चाहें तो उसका नाम चेंज कर दें, लेमन, राइट, और ये आपकी डिफरेंट सिलेक्शंस बन गए। अब इन सिलेक्शंस को आ, या Path को सिलेक्शन में कन्वर्ट करने के लिए जैसा मैंने बताया कि राइट क्लिक करके आप मेक सिलेक्शन कर सकते हो। प्लस एक और तरीकेकार है, कंट्रोल एंटर प्रेस कर दें। कंट्रोल एंटर जैसे ही आप प्रेस करेंगे ये आपकी सिलेक्शन बन जाएगी। तीसरा तरीकेकार, आपके Path के पैनल में अगर आप कंट्रोल क्लिक कर दें उसकी थंबनेल पर, ठीक है, जिसमें मैंने यहाँ लेमन पे क्लिक किया, ये इसकी सिलेक्शन बन गई। अगर मैं यहाँ जार पे क्लिक करूंगा तो ये इसकी सिलेक्शन बन गई। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम सिलेक्शंस कर क्यों रहे थे? वेल, सिलेक्शन बड़ा सिंपल है काम। सिलेक्शन इसलिए कर रहे थे कि मैं अगर कंट्रोल जे करूंगा तो ये अलग लेयर पर आ जाएगा, and that is quite easy, right? So yes, I believe आप लोगों को ये Path या Pen Tool वाले काम थोड़े बहुत समझ में आए होंगे। हम इससे याद रखिएगा बहुत ही प्रिसाइज किस्म की सिलेक्शंस कर सकते हैं। एक काम। दूसरा एक बहुत ही मजेदार सा काम है जो कि वो है vector mask. अभी तक आप लोगों ने लेयर मास्क देखा था, आज मैं आप लोगों को बता रहा हूं vector mask. और vector mask किस तरह से लगता है, simply you just need a path, और यहां पर आकर के अब देखें इस वक्त अगर मैं राइट क्लिक करूं एंड क्रिएट vector mask करूं तो ये आपकी इवन आपकी बैकग्राउंड लेयर को खुद ही कन्वर्ट कर देगा ट्रांसपेरेंट लेयर में, यानी नॉर्मल लेयर में, और ये आपका हो गया ट्रांसपेरेंट। अब vector mask का फायदा सबसे बड़ा क्या है कि जी ये है वेक्टर, और अगर आप यहाँ डायरेक्ट सिलेक्शन से आ करके किसी चीज को सेलेक्ट करके मूव करें तो ये आपकी लेयर मौजूद है यहाँ पे। ठीक उसी तरह से जिस तरह से हमारी लेयर मास्क थे उसी तरह से अगर इस पर भी मैं शिफ्ट के साथ क्लिक कर दूं, यानी इस vector mask पे, तो ये आपकी लेयर गायब, आई मीन मास्क गायब हो जाएगा। आ, बस आप इसको डिसेबल कर सकते हैं एंड इनेबल कर सकते हैं वही शिफ्ट के साथ। आई बिलीव आप लोगों को ये आ, छोटा सा काम Pen Tool का पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा। आ, मैं यूजुअली अगर किसी चीज़ को यूँ सेलेक्ट करता हूँ तो मैं प्रेफर करता हूँ कि मैं vector mask बना लूँ, ताकि अगर थोड़ी बहुत चेंजेस करनी हो तो मैं दोबारा उसमें चेंजेस ला सकूँ। या दूसरा एक तरीक़ेकार ये हो सकता है कि जी आप vector mask ना करो। लेट्स से मैं ये मास्क को डिलीट कर रहा हूँ एंड ओके, जो हमारी Path थी वो यहाँ पर मौजूद है। इस Path को मैंने ऑन किया या इसकी सिलेक्शन बना ली, और आप इस लेयर को सिंपली लेयर मास्क भी कर सकते हैं। नाउ इसमें और पिछले वाले में क्या डिफरेंस है? लेयर मास्क आपका रास्टर है, vector mask आपका वेक्टर है। सो इट डिपेंड्स कि आप क्या यूज करना चाह रहे हैं, किस तरह से यूज करना चाह रहे हैं। तो लेट्स से मैंने ये कलर फिल किया और इस लेयर को मैं नीचे ला के रख रहा हूं, तो ये आपका कुछ इस तरह से आ चुका है, राइट। सो आई होप यहाँ तक कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक छोटी सी लास्ट चीज मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से हम Pen Tool से Path बना के कंट्रोल एंटर करते हैं तो ये आपकी सिलेक्शन में कन्वर्ट हो जाता है। आई मीन यस, Path हमारी सिलेक्शन में कन्वर्ट हो सकती है। ठीक उसी तरह से अगर आपके पास कोई सिलेक्शन है तो आप Path के पैनल में आकर यहाँ नीचे एक छोटा सा बटन दिया हुआ है and that is make work path, आपकी Path बन जाएगी। ठीक है, सो अब आपकी अगर सिलेक्शन, मैं एक पिछली वाली फाइल पे आ रहा हूँ और यहाँ से देखें मैं एक सिंपली सिलेक्शन बना रहा हूँ। ये शिफ्ट के साथ मैंने कुछ सिलेक्शन ऐड की, यहाँ ऐड की और यहाँ से सब्ट्रैक्ट कर ली। ठीक है, अब ये मैंने एक अजीब सी सिलेक्शन बनाई हुई है। मैं चाह रहा हूँ कि जी इसकी Path बन जाए। सिंपली यहाँ पर आए, क्लिक करें, डन, आपकी Path बन गई। सो आई होप ये Path और Pen Tool आप लोगों को समझ में आया होगा। आ, इसकी ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। मैंने जैसे कहा कि अगर आप लोगों को Pen Tool की कुछ मज़ीद बारीकियां देखनी है तो मेरी इलस्ट्रेटर की क्लास का लिंक मैंने दिया हुआ है, <clears throat> उसको ज़रूर देखिएगा। आप लोगों को बहुत आसानी रहेगी Pen Tool को समझने में। हाँ, अलबत्ता Pen Tool इलस्ट्रेटर में जो था उसमें ज्वाइन और एवरेज वगैरह की जो चीज़ें थी वो यहाँ पर आ, नहीं है और ना ही ज़रूरत होगी। आ, ये याद रखिएगा कि हम एक और नेक्स्ट क्लास में जो मैं जब shapes की बात करूँगा तो उसी में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने shapes किस तरह से बना सकते हैं और इलस्ट्रेटर से बना करके Photoshop में किस तरह से ला सकते हैं। आई होप आप लोगों को ये क्लास भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.